हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel IR study में। दोस्तों इस वीडियो हम GK GS के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है और आगामी परीक्षा के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। तो चलिए हम बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और इससे पहले वाले वीडियो भी आपने नहीं देखे तो आप उनको भी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो देखते हैं इसमें पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर वन दिया गया यहाँ पर देखिए, दुनिया का पहला आधिकारिक एयर मेल फरवरी 1911 ईस्वी में कहाँ से कहाँ तक भेजा गया था? यानी कि जो हवाई जहाज़ यानी कि प्लेन के द्वारा जो पहला एयर मेल भेजा गया था दुनिया में वो फरवरी 1911 ईस्वी में भेजा गया था, लेकिन कहाँ से कहाँ तक भेजा गया था ये हमें बताना है। तो ऑप्शन देख लेते हैं हम इसके। ऑप्शन ए हो जाएगा आंध्र प्रदेश से दिल्ली, ऑप्शन बी इलाहाबाद से नैनी, ऑप्शन सी हैदराबाद से तिरुपति या फिर ऑप्शन डी इलाहाबाद से आगरा यह भेजा गया था। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। सबसे पहले जो इसका एयरमेल भेजा गया था फरवरी 1911 ईस्वी में वो इलाहाबाद से नैनी के लिए भेजा गया था। तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी इलाहाबाद नैनी। आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है यहाँ पर, जो भारत की मानक समय रेखा गुजरती है वो इलाहाबाद के नैनी से होकर के ही गुजरती है। तो देखिए दुनिया का पहला आधिकारिक एयरमेल प्लेन के द्वारा जो मेल भेजा गया था वो फरवरी 1911 ईस्वी में यानी कि 18 फरवरी 1911 ईस्वी में इलाहाबाद से नैनी भेजा गया था। और इसके लिए देखिए फ्रेंच पायलट थे हेनरी पिकेट, उन्होंने क्या किया था 6500 कार्ड्स यानी कि उनके पास 6500 कार्ड से कलेक्ट कलेक्ट किए थे जो उन्होंने, और इसके अलावा लेटर से भरी हुई एक बोरी थी जिनको उन्हें पहुंचाना था इलाहाबाद से नैनी की ओर। तो वे इन सभी को लेकर के एक बोरी में वो क्या गए थे, जो दो सीट वाला एक प्लेन था यानी कि जिसमें सिर्फ दो ही सीटें थी, उस प्लेन से उन्होंने उड़ान भरी थी सफलतापूर्वक और यह पहला आधिकारिक मेल उन्होंने इलाहाबाद से नैनी के लिए पहुंचाया था और ये समय था 1911 फरवरी का। दूसरा देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो, क्रिप्स मिशन किस वर्ष भारत आया था? तो देखिए ऑप्शन ए हो जाएगा 1919 ईस्वी में आया था, ऑप्शन बी 1922 ईस्वी, 1928 ईस्वी, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका 1942 ईस्वी में क्रिप्स क्रिप्स मिशन भारत आया था। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सन 1942 ईस्वी में ही क्रिप्स मिशन भारत आया था। तो देखिए सबसे पहले देखिए अगर हम इसके डेट वाइज की बात करें तो सन 1928 ईस्वी में साइमन कमीशन का गठन किया गया था, लेकिन जलियांवाला बाग नरसंहार की अगर हम बात करें तो वह 1919 ईस्वी में हुआ था। और चौरी चौरा की घटना की बात की जाए तो चौरी चौरा की जो घटना की गई थी वो वो सन 1922 ईस्वी में हुई थी। तो चारों ही तिथि यहाँ पर ये जो दी गई ऑप्शन में इंपॉर्टेंट है ये, तो चारों को ही आपको इसमें ध्यान रखना है कि साइमन कमीशन 1928 ईस्वी में भारत आया था, 1927 में इसका गठन हुआ था, लेकिन जलियांवाला बाग नरसंहार देखिए 1919 ईस्वी में हुआ था और चौरी चौरा की घटना 1922 ईस्वी में हुई थी।
क्वेश्चन नंबर तीन दिया गया यहाँ पर, जीवाश्मों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो देखिए ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर पैलिएंटोलॉजी कहा जाता है, option B anthropology, option C archaeology या फिर ऑप्शन डी फार्मेकोलॉजी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जीवाश्मों के अध्ययन को पैलिएंटोलॉजी कहा जाता है। तो देखिए जो आर्कियोलॉजी कहा जाता है तो पुरातत्व विज्ञान को आर्कियोलॉजी कहते हैं, जिसमें पुरानी चीज़ों की खोज की जाती है, पुरानी चीज़ों का उसमें अध्ययन किया जाता है, उसको आर्कियोलॉजी कहा जाता है। एंथ्रोपोलॉजी में मानव विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। एंथ्रोपोलॉजी ये भी एक क्या है, विज्ञान की एक शाखा है जिसमें मानव विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। और जो फार्माकोलॉजी है उसमें जड़ी बूटियों का अध्ययन किया जाता है। तो देखिए कुछ फेमस यानी कि कुछ इम्पोर्टेंट जो यहाँ पर इनकी साइट होती है अध्ययन करने के अलग अलग, तो उनको ही देखिए इनकी जो शाखाएं होती है उनमें अलग अलग अध्ययन किया जाता है। तो यहाँ से क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर चारों ही आर्कियोलॉजी पुरातत्व विज्ञान, एंथ्रोपोलॉजी मानव विज्ञान का अध्ययन है और फार्माकोलॉजी में जड़ी बूटियों का अध्ययन किया जाता है। तो ये विज्ञान की शाखाएं हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, यहाँ पर भारतीय सिनेमा का जनक किसे कहा जाता है? सभी क्वेश्चन लेटेस्ट एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है ये। तो ऑप्शन देख लेते हैं हम इसका। ऑप्शन ए मणि सेठना को कहा जाता है, option B Dilip Kumar, option C Dada Saheb Phalke या फिर ऑप्शन डी राज कपूर। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दादा साहब फाल्के को भारतीय सिनेमा का जनक कहा जाता है या माना जाता है। तो इसका देखिए हम देख लेते हैं यहाँ पर भारत के प्रथम फिल्म निर्माता धुरिंदर गोविंद फाल्के थे। धुरिंदर गोविंद फाल्के को ही दादा साहब फाल्के के नाम से जाना जाता है। तो ये इनका पूरा नाम हो जाएगा धुरिंदर धुरिंदर गोविंद फाल्के, इन्हें ही दादा साहब फाल्के के नाम से जाना जाता है अब। और सन उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में इनकी पहली मूक फिल्म राजा हरीशचंद्र रिलीज हुई थी, जो कि एक पहली मूक फिल्म थी, यानी कि वह बोलती फिल्म नहीं थी, सिर्फ एक मूक फिल्म थी। और ये सन उन्नीस सौ तेरह इम्पोर्टेंट तिथि है क्योंकि इसी इसी तिथि को सबसे पहले यानी कि जो साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया था एशिया में, वो रविंद्रनाथ टैगोर को दिया गया था सन उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में। साहित्य का नोबेल पुरस्कार रविंद्रनाथ टैगोर को मिला था उन्नीस सौ तेरह में। अगला देख लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर पाँच, यहाँ पर निम्नलिखित में से किस वर्ष सम्राट अकबर का राज्याभिषेक किया गया था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ बावन, ऑप्शन वो सॉरी पंद्रह सौ बावन हो जाएगा यहाँ पर, उन्नीस सौ तो नहीं है ये। ऑप्शन बी पंद्रह सौ छप्पन, ऑप्शन सी पंद्रह सौ साठ या फिर ऑप्शन डी पंद्रह सौ पचास। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सन पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में अकबर का राज्याभिषेक किया गया था। तो देखिए चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को तेरह वर्ष की आयु में ही अकबर का राज्याभिषेक कर दिया गया था। और अकबरनामा जो लिखा गया वो अबुल फजल ने ही अकबरनामा को लिखा है। महज तेरह वर्ष की आयु में ही अकबर का राज्याभिषेक किया गया था। पंद्रह छप्पन की देखिए पानीपत की दूसरी लड़ाई उन्होंने जीती थी जब इनका देखिए राज्याभिषेक किया गया था। और इनके जो संरक्षक थे वो बैरम खां थे।
क्वेश्चन नंबर छः देखिए, निम्नलिखित में से किसके अणुओं के बीच आकर्षण बल अधिकतम होता है? तो देखिए तो इजी क्वेश्चन है। ऑप्शन ए द्रव है, ऑप्शन बी ठोस, ऑप्शन सी गैस या फिर ऑप्शन डी प्लाज्मा। तो इनमें से किसके अणुओं के बीच में आकर्षण बल सबसे अधिक होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठोस में जो होता है आकर्षण बल वो अधिक होता है, इसलिए ठोस के कण आपस में अधिक बल से जुड़े हुए होते हैं। तो देखिए सबसे ज़्यादा जो ठोस होता है यानी कि ठोस का आयतन भी फिक्स होता है और आकार भी फिक्स होता है। मान लीजिए कोई पत्थर है, यदि पत्थर को आप किसी दूसरे बर्तन में डालेंगे तो उसका आकार चेंज नहीं होगा, ना ही देखिए उसका वजन चेंज होगा, यानी कि इसका देखिए यानी कि आयतन और आकार दोनों ही फिक्स रहते हैं ठोस के। लेकिन अगर द्रव की बात करें हम तो द्रव के जो आकर्षण बल लगता है इनमें वो कम लगता है, यानी कि ठोस से तो कम लगता है और गैस से इनमें ज़्यादा लगता है। और जो द्रव का आकार होता है वो तो देखिए अनिश्चित होता है, यानी कि जिस भी बर्तन में आप द्रव को डालेंगे वो उसी का आकार ले लेगा, लेकिन इसका आयतन फिक्स होता है। और गैस का ना तो आयतन फिक्स होता है और ना ही इसका आकार फिक्स होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, भारतीय संविधान में first past the post system का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? अच्छा क्वेश्चन है देखिए ये पॉलिटी का। तो first past the post system का प्रावधान किस देश से लिया गया है? ऑप्शन ए आएगा Ireland, option B France, option C Britain या फिर ऑप्शन डी अमेरिका। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। इस पद्धति का जो भी प्रावधान लिया गया है वो ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। इसमें होता क्या है देखिए, first past the post system में जिस भी व्यक्ति को सबसे ज़्यादा वोट मिलते हैं उसी की जीत हो जाती है। तो ये मत पद्धति है एक first past the post system. इसमें देखिए जिस भी व्यक्ति को यानी जो भी कैंडिडेट है जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिले वही जीत जाएगा। तो ये प्रत्यक्ष चुनाव में विधि अपनाई जाती है, इस पद्धति को अपनाया जाता है। जैसे लोकसभा के चुनाव होते हैं, विधानसभा के चुनाव, इसके अलावा पंचायती चुनाव जो भी होते हैं, यानी कि जिनको भी अधिक वोट मिलेंगे उसी की जीत हो जाएगी। तो इसी सिस्टम से इनका वोट डलता है first past the post system से। इसी पद्धति का प्रावधान जो किया गया है वो ब्रिटेन के संविधान से किया गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, निम्नलिखित में से किस देश में सिंधु नदी प्रवाहित नहीं होती है? तो देखिए ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर Bharat, option B Pakistan, option C चीन या फिर ऑप्शन डी अफगानिस्तान। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भारत, चीन और पाकिस्तान में सिंधु नदी प्रभावित होती है, लेकिन अफगानिस्तान में इसको इसका प्रवाह तंत्र नहीं है। तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी। सिंधु नदी के उद्गम की अगर हम बात करें तो ये तिब्बत के मानसरोवर झील के निकट चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से इसका उद्गम स्थल है, यहाँ से यह निकलती है। और सिंधु नदी की लंबाई देखिए 2880 किलोमीटर की इसकी लंबाई है। तीन नामों से इसको जाना जाता है। वहाँ पर देखिए तिब्बत में इसको सांगपो कह देते हैं और भारत भारत में देखिए इसको कहा जाता है।
तो सॉरी ये सिंधु नहीं, वो ब्रह्मपुत्र नदी है जिसको सांगपो कहा जाता है, ये सिंधु नदी अलग है। तो देखिए ये पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा इसके पानी का यूज़ होता है। सिंधु जल विवाद देखिए भारत और पाकिस्तान के बीच में चलता रहता है। वो तीन नामों वाली यानी जो ब्रह्मपुत्र नदी है वो अलग नदी है। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम, क्वेश्चन नंबर नौ, ध्वनि को मापने के लिए कौन से एकक यानी कि यूनिट का उपयोग किया जाता है? तो देखिए आंसर हो जाएगा इसका, यानी ऑप्शन हो जाएगा ओम में किया जाता है, option B decibel, option C volt या फिर ऑप्शन डी हर्ट्ज। तो इसका आंसर हो जाएगा देखिए ऑप्शन बी, ध्वनि का जो मापन किया जाता है वो डेसिबल में किया जाता है। तो देखिए डब्ल्यू एच ओ के अनुसार, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार 45 डेसिबल की ध्वनि मानव के लिए सर्वोत्तम मानी जाती है, यानी कि इस यदि इतनी डेसिबल की ध्वनि है तो वो मानव के लिए ठीक है, लेकिन यदि पचहत्तर डेसिबल से ऊपर यदि ध्वनि हुई तो वो मानव के लिए हानिकारक है, उससे काफ़ी चिड़चिड़ापन होता है और तनाव बढ़ता है। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, यहाँ पर देखिए भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत वित्तीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है? ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ बावन है, ऑप्शन बी तीन सौ छप्पन, ऑप्शन सी तीन सौ उनसठ या फिर ऑप्शन डी तीन सौ साठ। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, वित्तीय आपातकाल की जो घोषणा की जा सकती है वो अनुच्छेद तीन सौ साठ के तहत की जा सकती है। अभी तक भारत में एक बार भी वित्तीय आपातकाल नहीं लगा है। तो देखिए राष्ट्रीय आपातकाल का जो प्रावधान किया गया है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन में किया गया है और राष्ट्रपति शासन का जो प्रावधान किया गया है वो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में किया गया है। राष्ट्रपति शासन शब्द का उल्लेख संविधान में नहीं किया गया है, इसमें इसकी जगह पर लिखा गया है कि राज्यों में संविधान तंत्र की विफलता। तो संविधान तंत्र की विफलता होने पर वहाँ पर राष्ट्रपति का शासन लग जाता है, इसीलिए इसको राष्ट्रपति शासन हम बोल देते हैं। लेकिन इस शब्द का प्रयोग संविधान में नहीं किया गया है, संविधान में लिखा गया है राज्य में संविधान तंत्र का विफल होना। तो देखिए ये कुछ टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, लेकिन टेन तो ये क्वेश्चन थे, लेकिन इसके अलावा हमने काफ़ी फैक्ट को कवर किया है। यदि इसको वन लाइनर फॉर्म में देखा जाए तो हमने लगभग पैंतीस से चालीस क्वेश्चन को कवर कर लिया है। चलिए उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आई होगी आपको। पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पर नया हो तो चैनल को प्लीज़ सपोर्ट करो, सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।